Hello friends, my name is Sarvesh Singh. Welcome to you my class. आज हीमोफीलिया टॉपिक है। ये टॉपिक लेसन फाइव से है, इंटरमीडिएट के लिए है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। हीमोफीलिया क्या है, इसकी सर्च किसने की, कैसे होता है, कौन सा रोग है, किसके अंदर होता है, कब होता है। सबसे पहले इसकी सर्च के बारे में बात करते हैं। तो इसकी सबसे पहले खोज किसने की थी? जॉन कोटो ने की थी। किसने की थी? John Cotto, J H O N, John Cotto, C O double T O. John Cotto ने इसकी सबसे पहले सर्च की थी। कब की थी? 1803 में। 1803 में जॉन कोटो नामक एक ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने हीमोफीलिया के विषय में सबसे पहले बताया था। इसके बाद में और साइंटिस्ट आ गए, जैसे हे आ गए, एच ए बाई हे। 1813 में, 1813 में हे साइंटिस्ट ने भी हीमोफीलिया के बारे में बताया था। इसके बाद में ब्यूल्स आ गए, B U E L S, Buels आ गए। ब्यूल्स ने कब बताया था? 1815 में, 1815 में बताया था। इसके बाद में और एक साइंटिस्ट आ गए जिसे हम नेसे के नाम से जानते हैं, N A double S E या नेसी के नाम से इन्हें जाना जाता है। 1820, 1820 में नेसी ने भी हीमोफीलिया के विषय में बताया था। ये जितने भी साइंटिस्ट हैं ये सारे साइंटिस्ट नाइनटीन सेंचुरी के हैं, 19वीं शताब्दी के हैं। लेकिन सबसे ज्यादा अध्ययन करने वाले, सबसे ज्यादा स्टडी करने वाले, सबसे ज्यादा डिस्क्रिप्शन करने वाले कौन से ऐसे साइंटिस्ट थे? हेल्डन। हेल्डन साइंटिस्ट थे। उन्होंने सबसे ज्यादा अध्ययन किया था, सबसे ज्यादा इसकी स्टडी की थी। क्या दर्शाया था इसके विषय में हेल्डन ने? क्या दर्शाया था इसके विषय में? हेल्डन एक ऐसे साइंटिस्ट थे, इन्होंने सबसे ज्यादा स्टडी की थी, सबसे ज्यादा अध्ययन किया था। और इसका अध्ययन कहां तक किया था? यूरोप के अंदर राजघराने में इसकी वंशावली, विशेष वंशावली का अध्ययन किया था। और कौन से निष्कर्ष पर ये पहुंचे थे? हेल्डन कौन से निष्कर्ष पहुंचे थे, क्या दर्शाया था इसके विषय में? हीमोफीलिया ये एक ऐसा वंशागत रोग है जो कंटिन्यू, निरंतर टू निरंतर, जनरेशन टू जनरेशन चलता रहता है। मुख्य विशेषता क्या दर्शाई थी कि व्यक्ति के अंदर जब चोट कभी लग जाती है व्यक्ति के अंदर, तो उस व्यक्ति का ब्लड जमता नहीं है, जबकि एक साधारण व्यक्ति के चोट लगने से 5 से 6 मिनट में उसका ब्लड क्लोट हो जाता है। ये किसने दर्शाया था? हेल्डन ने दर्शाया था। एक साधारण व्यक्ति के अंदर, एक नॉर्मल व्यक्ति के अंदर 5 से 6 मिनट में अगर उसके चोट लग जाती है तो उसका ब्लड जम जाता है, जिससे ब्लड का बहना बंद हो जाता है।
इसके बाद जो मॉडर्न साइंटिस्ट थे, मॉडर्न साइंटिस्ट कौन-कौन से थे? एक तो बुलक थे 1911 में, इसके बाद में हाल्डन भी हैं इसी के, इसके बाद में बुक्स थे 1934 में, इसके बाद में गिलक्रिस्ट थे 1961 में। ये सभी ट्वेंटी सेंचुरी के साइंटिस्ट थे। कहां पर पहुंचे थे जो मॉडर्न साइंटिस्ट थे, इस बात का पता लगाने के बाद कहां पर पहुंचे थे कि जो ब्लड जमता नहीं है, जिन व्यक्तियों के अंदर ब्लड जमता नहीं है या रुधिर स्कंदन की क्रिया में, ब्लड जमने की क्रिया में कई आवश्यक प्रोटीन तत्व भाग लेते हैं, कई प्रोटीन एलिमेंट्स भाग लेते हैं, और इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि यदि एक ऐसा आवश्यक एलिमेंट्स जिसे आठवें तत्व के नाम से जाना जाता है, अगर इस तत्व की कमी हो जाती है तो व्यक्ति के अंदर हीमोफीलिया रोग हो जाता है और उसके ब्लड का बहना बंद नहीं होता है। एलिमेंट्स नाइन की कमी हो जाती है ब्लड के अंदर तो हीमोफीलिया बी रोग हो जाता है। सबसे पहले हीमोफीलिया ए रोग की खोज हुई थी, इसके बाद में हीमोफीलिया बी रोग की खोज हुई थी। और ये दर्शाया मॉडर्न ने साइंटिस्ट, जो मॉडर्न साइंटिस्ट थे उन्होंने ये दर्शाया कि यदि एलिमेंट्स अर्थ की कमी हो जाती है ब्लड के अंदर तो हीमोफीलिया ए रोग होता है, हीमोफीलिया ए रोग होता है। अगर एलिमेंट्स नाइन की कमी हो जाती है तो हीमोफीलिया बी रोग होता है। यदि हीमोफीलिया वाले व्यक्ति की लगातार चोटें लगती रहती हैं तो उनकी चोटें जल्दी आसानी से ठीक नहीं होती हैं, क्योंकि निरंतर उसका ब्लड बहता रहता है। इसी वजह से इसे ब्लीडर रोग के नाम से भी पहचाना जाता है, जाना जाता है। इन व्यक्तियों का जल्दी ऑपरेशन भी नहीं किया जाता है। हेल्डन ने कहां तक दर्शाया था, कोटो ने कहां तक दर्शाया था, यहां तक दर्शाया था कि सबसे पहले इन्होंने क्या बताया था कि जो राजघराने, यूरोप के राजघराने जैसे महारानी विक्टोरिया, उनकी वंशावली, उनकी पेडिग्री का विशेष रूप से अध्ययन किया। कहां तक पहुंचे इसका जब विशेष रूप से अध्ययन किया कि महारानी विक्टोरिया की आने वाली जनरेशन के अंदर हीमोफीलिया रोग हो गया था, जबकि महारानी विक्टोरिया के पेरेंट्स के अंदर हीमोफीलिया नहीं थी और उनके हस्बैंड के अंदर भी हीमोफीलिया रोग नहीं था, जबकि उनकी जनरेशन के अंदर भी हीमोफीलिया रोग आना प्रारंभ हो गया। कौन से निष्कर्ष पहुंचे थे इस साइंटिस्ट? आखिर में ये यहां तक पहुंचे कि हीमोफीलिया महारानी विक्टोरिया के अंदर जीन म्यूटेशन की क्रिया होने पर हीमोफीलिया रोग उनकी जनरेशन के अंदर आ गया। ये रोग कहीं से भी आ सकता है, पूर्वजों से भी आ सकता है, ननिहाल से भी आ सकता है, कहीं से भी ये रोग आ सकता है। ये कंपलसरी नहीं है कि पेरेंट्स के अंदर अगर ये नहीं है तो उसकी जनरेशन के अंदर आ जाएगा। अगर पेरेंट्स के अंदर है तो ये भी हो सकता है कि जनरेशन के अंदर नहीं आए। हो सकता है उसके पूर्वजों के माध्यम से, अगर उसके पूर्वजों में कहीं रहा होगा तो इसके बाद में उसकी जनरेशन के अंदर आना शुरू हो गया। हीमोफीलिया मेल एंड फीमेल दोनों के लिए होती है, लेकिन एक चीज ध्यान रखना है, मैंने बैक वीडियो में ये दर्शाया था, ये बताया था कि मेल कभी भी हीमोफीलिया या फिर कलर ब्लाइंड के ये कैरियर कभी नहीं होते हैं, ये हमेशा कंप्लीट होते हैं। कैसे कंप्लीट होते हैं कि मेल के अंदर हीमोफीलिया रोग होता है, ये कभी भी हीमोफीलिया के वाहक नहीं होते हैं। फीमेल वाहक भी होते हैं और हीमोफिलिक भी होते हैं। अगर हम इसके विषय में अगर इसका हम इनहेरिटेंस पढ़ते हैं तो उसमें क्या मिलता है हमें पढ़ने के लिए, क्या दर्शाते हैं उसके विषय में। अगर हम इसके इनहेरिटेंस की बात करते हैं तो इसका क्रॉस करा के देखिए किस तरीके से इसका क्रॉस आता है। मान लीजिए हीमोफीलिया रोग से ग्रसित हीमोफीलिया मेल के अंदर है और फीमेल नॉर्मल है, नॉर्मल है, तो उसकी जनरेशन के बीच में किस तरीके का रोग आएगा, कैसा रोग आएगा, उसकी बात करते हैं। हीमोफीलिया मेल के लिए सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, ये सिंबल ध्यान रखिएगा, एक्स वाई ये किसका है, मेल का है, ठीक है। अगर एक एक्स के ऊपर हीमोफीलिया के लिए हम एच से रिप्लेस कर लेते हैं, ठीक है, एच से इसे रिप्रेजेंट कर दिया गया है, ये हीमोफीलिया हो गया इसे, ठीक है। इसी तरीके से एक्स एक्स ये फीमेल का क्रोमोसोम्स है। यहां पर हीमोफीलिया के लिए क्या करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक सहलग्न लक्षण है जो कि एक्स क्रोमोसोम्स पर उपस्थित जीन के माध्यम से होता है। ओके, एनी डाउट? किसी को डाउट हो तो पूछिए। तो हीमोफीलिया फीमेल में कब होती है? यहां पर भी एक जीन की संरचना आ जाएगी और यहां पर भी एक जीन की संरचना आ जाएगी। ये फीमेल हीमोफीलिक हो गई। ओके, इसके बाद में ये हीमोफीलिक है, ये कैरियर कब होती है? एक्स एक्स, एक ही एक्स पर जब जीन की संरचना आ जाती है तो ये रोग की वाहक हो जाती है। ओके, एनी डाउट? अब ये क्या है? ये मेल कैसा है? हीमोफिलिक है, हीमोफिलिक, हीमोफिलिक है। इन चिन्हों के लिए, इन सिंबल्स के लिए आपको ध्यान रखना होगा। जिस तरीके से आपने कलर ब्लाइंड के विषय में पढ़ा था, ठीक उसी तरीके से ये हीमोफिलिक रोग भी है। और दोनों रोग, ये समझ लीजिए, ये दोनों रोग एक दूसरे के भाई भाई हैं, ठीक है। इस तरीके से ये दोनों रोगों की वंशागति भी एक ही तरीके से होती है। देखिए यहां पर, अब यहां पर एक हीमोफिलिक मेल है और फीमेल नॉर्मल है। अगर उसका क्रॉस करा देते हैं तो किस तरीके से इसकी जनरेशन आती है, ये एग्जाम्पल फर्स्ट है, ठीक है। अब देखिए हीमोफिलिक क्या है? मेल है, तो किस तरीके का इसका सिंबल आएगा? एक्स के ऊपर ये जीन की संरचना आ जाएगी, बाई। Okay, any doubt? अब जो फीमेल है ये कैसी है? नॉर्मल है। नॉर्मल फीमेल के लिए इस तरीके के सिंबल होते हैं, इसके ऊपर कोई भी जीन की संरचना नहीं आती है। ओके, एक्स एक्स, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसी तरीके से दोनों एलील्स के लिए सेपरेट कर लेते हैं, अलग-अलग कर लेते हैं, इधर कर लिया अलग, इधर कर लिया अलग। एक्स के ऊपर ये एच आ गया, ये जीन संरचना आ गई, ये बाई संरचना आ गई। ओके, इसी तरीके से इधर भी एलील्स अलग-अलग कर लेते हैं, ये एक्स आ गई और ये भी एक्स आ गई। इसका क्रॉस एक बार हम इससे कराते हैं, ओके, क्या आएगा सबसे पहले? एक्स बाई आएगा, ठीक है। इसका क्रॉस एक बार इससे करा देते हैं तो क्या आएगा? एक्स और बाई आएगा। ओके, अब ये टू जनरेशन आ गई, ये दोनों जनरेशन कैसी हैं? मेल हैं, सन है, नॉर्मल है, ठीक है। अब इसका क्रॉस एक बार इससे होगा, फिर एक बार इससे होगा। इसका क्रॉस एक बार इससे कराते हैं, यहां पर भी एक्स है, यहां पर भी एक्स है, दोनों जगह एक्स आ गया है, ठीक है, इसे रिप्रेजेंट कर दिया गया। यहां पर इस एक्स के ऊपर जीन की संरचना लगी हुई है जो हीमोफीलिया में लगाई जाती है, किंतु यहां पर एक ही एक्स के ऊपर जब ये जीन की संरचना आती है तो ये जनरेशन डॉटर होगी और कैसी होगी? रोग की कैरियर होगी, वाहक होगी। ये कैसी होगी? कैरियर होगी, कैरियर डॉटर, ये कैरियर होगी, ठीक है। अब इसी तरीके से इसका क्रॉस एक बार इससे करा दिया गया तो दोनों जगह एक्स है, राइट कर लिया गया यहां पर, और यहां पर जीन की संरचना एच लगी हुई है तो यहां पर लगा दिया गया, ठीक है। तो ये डॉटर भी कैसी होगी? कैरियर होगी, यानी टू डॉटर तो कैरियर आ रही हैं और टू जो सन आ रहे हैं ये नॉर्मल आ रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर आपने क्या पढ़ा था?
जबकि यहाँ पर फीमेल नॉर्मल थी तो इसके फीमेल के अंदर ये कैरेक्टर आना स्टार्ट हो गया। क्यों? ये एक सहलिंग लक्षण की बदौलत ये वंशागत रोग है। इसका निष्कर्ष क्या निकलता है? मेल से फीमेल के अंदर पहुँचता है, फीमेल से मेल के अंदर पहुँचता है, मेल से फीमेल के अंदर पहुँचता है। इस तरीके से ये क्रॉस चलता रहता है, जनरेशन टू जनरेशन चलता रहता है। अब इसी तरीके से अगर हम दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, अगर यहाँ पर हम दोनों ही जनरेशन कलर ब्लाइंड ले लेते हैं, सॉरी हीमोफीलिया ले लेते हैं, तो क्या आता है देखने के लिए, क्या मिलता है हमें देखने के लिए? मान लीजिए दोनों के अंदर हीमोफीलिया है, तो यहाँ पर भी हीमोफीलिया रोग है, हीमोफीलिया फीमेल के अंदर भी हीमोफीलिया है। इसके लिए क्या यूज करते हैं? दिस एक्स एक्स, दोनों एक्स के ऊपर ये जीन की संरचना आ चुकी है। इसके अंदर क्या हो गया? हीमोफीलिया रोग आ गया। ठीक है, अगर एक ही एक्स पर ये जीन की संरचना आती तो क्या होता? तो ये कैरियर हो जाती, रोग की कैरियर हो जाती, वाहक हो जाती। अब क्या करते हैं, इसी तरीके से इसके एलील्स के लिए अलग-अलग कर लेते हैं। एक्स एच आ गया इधर, वाई एक्स एच आ गया इधर, एक्स एच आ गया इधर। अब इसका क्रॉस एक बार इससे कराते हैं, एक बार इससे कराते हैं। देखिए एक्स वाई दिया हुआ है, एच एक्स के ऊपर आ गई। ठीक है, ये जनरेशन कैसी होगी? ये सन होगा। इसके अंदर कौन सा रोग होगा? ये कैसा होगा? हीमोफिलिक होगा, क्योंकि एक एक्स के ऊपर जीन की संरचना आ चुकी है। ये जनरेशन सन होगी और हीमोफिलिक होगी। ओके, कोई डाउट? यस। अब इसका क्रॉस इससे कराते हैं एक बार, तो क्या आता है? एक्स और वाई। एक्स के ऊपर ये जीन की संरचना आ चुकी है, तो ये जनरेशन भी कैसी होगी? सन होगी और हीमोफिलिक होगी। ओके, अब इस तरीके से इसका क्रॉस एक बार इससे होगा, एक बार इससे होगा। ठीक है, इसका क्रॉस एक बार इससे होगा। एक्स एक्स, दोनों जगह एक्स एक्स है और दोनों एक्स के ऊपर एच जीन की संरचना आ चुकी है यहाँ पर, यानी दोनों जगह ये एक्स के ऊपर जीन की संरचना आ चुकी है, तो इसलिए ये जनरेशन कैसी होगी? फीमेल होगी और कैसी होगी? हीमोफिलिक होगी, क्योंकि दोनों एक्स के ऊपर ये जीन की संरचना आ चुकी है, डाटर होगी। ठीक है, डाटर, ये कैसी डाटर है? हीमोफिलिक है। ओके, किसी कोई डाउट हो तो पूछिए। इसी तरीके से इसका क्रॉस इससे करा देते हैं। दोनों जगह यहाँ पर भी एक्स है, दोनों जगह यहाँ पर भी एच लगा हुआ है, इसलिए ये भी कैसी आ गई, हीमोफिलिक आ गई डॉटर। अब यहाँ पर क्या देखना है, ये जनरेशन कैसी आ गई, हीमोफिलिक, हीमोफिलिक सन। देखिए यहाँ पर जब पेरेंट्स कैसे थे, हीमोफिलिक रोग से ग्रसित थे, और जब ऐसे पेरेंट्स का क्रॉस कराया जाता है तो उसकी आने वाली जो जनरेशन होती है ऑल जनरेशन हीमोफिलिक आती है। इसी तरीके से आप नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं, इसी तरीके से सोल्व कर सकते हैं इन क्वेश्चनों के लिए, ये इजी हैं। Thank you. अगर ये वीडियो आपके समझ में आई हो तो इसे सब्सक्राइब भी करिए और इसे लाइक भी करिए। Thank you.